Wealth, Power और Influence ये वो तीन सबसे important factors है जो एक ultra successful human को बनाती है और ये तीनों factors एक ही इंसान के पास हो ये आसान नहीं होता लेकिन history में एक ऐसा इंसान भी था जो इन तीनों चीजों का अकेला माली था जिसने दुनिया की पहली billion dollar company बनाई जिसके हर decision से अमेरिका की economy decide होती थी जिस अमेरिका की सबसे profitable industries को कई सालों तक अकेले dominate किया और जब वो अपने prime पर धाना तो the United States of America की economy literally उस पर depend करती थी जिसके एक signature से company collapse और bankrupt तक हो जाती थी अब कुछ लोग इन्हें पसंद करते थे और कुछ ना पसंद लेकिन सचाई ये है कि human history ने JP Morgan जैसा दूसरा human अब तक नहीं देखा हैं तो चलिए दोस्तों जानते हैं दुनिया के सबसे powerful banker, financier और investor की कहानी जिसके बारे में कहा जाता था कि ये शक्स अमेरिका को own करता है ये कहानी है JP Morgan की तो hello guys मैं हूँ कौशिक और चलिए शुरू करते हैं एक और नए episode तो JP Morgan का पूरा नाम John Pierpont Morgan था जिनका जन्म अमेरिका के connecticut के heartford में अप्रेल 17, 1837 में एक बहुती सम्मानित और अमीर फैमिल में हुआ था उनकी फैमिली के strong background का अंदाज आप इसी बात से लगा सकते हैं कि उनके maternal relative James Pierpont अमेरिका की one of the biggest university, Yale University के founder थे यही नहीं उनके दादा Aetna Insurance के founder थे और father जिनका नाम Junius Spencer Morgan था एक successful heartford based dry goods wholesale की company चलाते थे जो बाद में लंदन-based merchant banking firm के partner भी बने JP Morgan बचपन से ही पढ़ाई में काफी देश थे उनका interest maths में काफी था उन्होंने business और graduation अमेरिका के युरोप के सबसे महंगे college में पूरी की जब है 14 साल के थे तब उनकी पूरी family Boston Massachusetts में settled हो गई थी वहीं पर उन्होंने अपनी graduation पूरी की थी बचपन से ही Morgan को घूमने में पूरी करने के बाद वो अपने father के London based office में काम करने लगे और साल 1857 में New York City में settled हो गए अब यही पर उन्होंने साल 1860 में Amelia Sturgis से शादी की Amelia को tuber closest थी जिसकी वज़ा से शादी की कुछ महीनों बाद ही उनकी death हो गए JP Morgan अपने wife की death से इतने effect हुए कि वो depression में चले गए लेकिन वो कहते है ना समय सभी का घाव भर देता है और साल 1865 में उन्होंने दूसरी शादी Francis Tracy से की जिन से उन्हें चार बच्चे हुए लेकिन उनकी शादी ज्यादा दिनों तक नहीं चली और 1875 में उनका डाइवोर्स हो गया अब यह Morgan के परसनल लाइफ के कुछ important highlights थे वहीं पर दूसरी तरह professional career में Morgan ने अपने शुरुवात काफी नीचे से की थी वो New York में आये भी थे क्योंकि उन्हें Duncan Sherman & Company नाम की एक banking firm में हाइर किया गया था जहां उन्होंने अपने शुरुवाती कुछ महीने as a typewriter काम किया लेकिन business और भच्पन से ही maths और analytical thinking में अच्छे होने की वज़ा से उनका interest investment research करने में काफी था वो अमेरिका के economical dynamic को बहतर तरीके से समझते थे और यही reason था कि उनका interest investment में काफी था काफी चूटी उमर से ही वे investment में अपने हाथ जमाने लगे थे उनके शुरुवाती investments के कई examples थे जैसे कि उन्होंने एक बार New Orleans में एक coffee के ship load को खरीदा और New York में एक merchant को एक high profit rate पर बेचा साल 1861 वो साल था जब 24 साल के Morgan ने अपना खुद का investment firm found किया जो कि उ इस साल Morgan ने अपना firm established किया था ना उसी साल अमेरिका में civil war start हो गया आम तोर पर war कभी भी अच्छा नहीं माना जाता लेकिन जो business man होते हैं वो जानते हैं कि war से भी पैसे बनाये जा सकते हैं और Morgan ने भी इस दौरान काफी पैसे कमाए इसके लिए उन पर कहीं criticism भी हुए उन से भी काफी profit कमाया अब अपने बेटे के business mind को इतना तेज देखकर Junius Morgan ने JP Morgan को अपने firm में ट्रस्टेबल और experience partner की जोडने की सला दी और इसी बात को मानकर Morgan ने अपने banking firm को New York के Philadelphia bank के साथ मर्ज किया जिसके बाद उनके firm का नाम Draxell Morgan & Company हो गया Morgan का हमेशा से सपना financial market पर राज करने का था और Draxell के साथ collaboration करने के बाद उनके firm ने 1400 million dollars की federal bond करी दे जिसने American economy को boost करने में काफी help किया ताकि war से जो country में unstability आई थी उसे दूर किया जा सके और ऐसा हुआ भी Civil War के खतमोने के बाद American government काफी करजे में चली गई थी वार ने American सरकार की कमर तोड़ दी थी वही Morgan की company अमेरिका की सबसे बड़ी refinancing institute बन चुकी थी और कई बड़े companies को पहले loan दिया और फिर जब उनका loan नहीं चुका पाए तो उन्हें अपनी company में merge कर लिया इस तरीके से उ अकेले ही American government के कही developments को fund करके उन्हें बचाया था उनका मकसद government के इस तरीके से help करके पैसा कमाने का नहीं था बलकि अमेरिका और दुनिया में अपने influence को बढ़ाना था और अपने देश की मदद करना था अब अपने influence का फाइदा उठा कर ही उन्होंने Edison General Electric और Thomson House Electric को एक सा formation किया जो दुनिया की अकेली कमपणी थी जो electrical products बनाती थी इसके साथ ही उन्होंने Steel Industries में भी significance merger किये उन्होंने अपनी कमपणी Federal Steel Company को Conrogy Steel Company के साथ मर्ज कर दिया और इस तरीके से United States Steel Corporation का formation हुआ जो बात में दुनिया का सबसे ज़्यादा Steel Producing Company भी बनी अब वैसे तो Morgan ने ह मेजर सेक्टर में अपनी पकड बना रगी थी लेकिन उनका हमेशा से मेन फॉकस बैंकिंग सेक्टर पर ही था और सबसे ज्यादा contribution भी बैंकिंग सेक्टर में ही उनका था जिस दौरान अमेरिका में नए बैंक्स खुल रहे थे और उनकी ब्रांचे अक्रोस नेशन खुल र एडिया एंड स्प्रिंज फिल्ड मरीन एंड फायर इंस्योरेंस को इलिइनॉइ शेहर में स्टैबलिश किया जिसके पहले केस्टिमर अब्राहम लिंकन थे जिन्होंने बैंक में 310 डॉलर्स डिपॉजिट कराए थे साल 1876 में उन्होंने अमेरिकन प्रेसिडेंट प्रेसिडेंट को सपोर्ड किया और उनके फर्म में 5000 डॉलर्स का डोनेशन भी किया अब मॉर्गन का रदर फोर्ड को सपोर्ड करने का एक मात्र कारण एकोनोमिकल प्रस्पेक्टिव जे था उनका ये मानना था कि अगर रदर फोर्ड इलेक्शन में हारते हैं तो अमेरिक कि अन्होंने स्ट्रीम लाइन यानि कि रेल रोड को एक इंड़स्ट्री की तरह देखा और अमेरिकन एकोनोमी में उसके विद्तल एफेक्ट को भी समझा और उसे एक्वाइर करना शुरू कर दिया अब मॉर्गन के रेल रोड प्रोजेट को ना मॉर्गनाइजेशन के ना national harvesters सबसे important थे जे पी मॉर्गन औन company समय दुनिया के सबसे strongest investment bank बन चुका था और मॉर्गन का नाम इतिहास के सबसे significant और powerful banker में दर्ज हो चुका था लेकिन कहते हैं ना business is business जिसमें आप अपने फाइदे के लिए कई बार कुछ ऐसा कर जाते हैं देखो साल 19th century में ना Robert Barron इस word का इस्तेमाल उन industrialist के लिए होता था जिनके business decision और practices काफी ruthless और unethical माने जाते थे JP Morgan, Kenolius Vanderbilt, John D. Rockefeller जैसे businessmen के साथ Robert Barron term हमेशा यूज होता था जो अपने business और फाइदे के लिए कुछ भी कर सकते थे अपनी industries के चकर में अमेरिका को एक अग्रियन economy से एक industrial economy में वदल दिया इसके साथी industrial sector में भी उन्होंने अपने influence और repetition का फाइदा उठा कर monopoly कर रखा था अब US Steel पर तो उनकी अकेली monopoly थी इसके बावजूद उन्होंने General Electric and International Harvester जिसे आज नावित सार International के नाम से जाना जाता है उन्हें बढ़ने का मौका दिया जिनकी technology advancement ने agricultural sector में कहीं development किये Morgan को जितने लोग पसंद करते थे उतने ही लोग hate भी करते थे लेकिन इस बात से कोई भी इंकार नहीं कर सकता कि उनका influence American economy और development में remarkable रहा था 25 मार्च 1907 को जब अचानक से New York stock market अचानक crash होने के लिए बढ़ रही थी तब American government Morgan के पास पहुँची उस समय 70 साल के Morgan semi-retired हो गयते हैं लेकिन उन्होंने अमेरिका के panic economical situation को अपने experience और market analysis के थुरू बचाया था Morgan को एक नाम मिला था Robert King जिसने उस empire का formation किया जिसे टकर आज भी कोई नहीं दे सकता इतने सालों तक दुनिया की सबसे powerful country के economy पर राज करना एक नाममकिन काम था जिसे Morgan ने पूरा क्या था Wall Street के इस powerful person के death March 1913 में रोम के एक hotel में हुई थी जिसे में उनकी मौत हुई थी तब उनकी personal net worth 80 million थी ज्यादा लहीं नग रहा है लेकिन ध्यान रखिए ये 80 million 1913 के time में था जो आज के time में लगबग 2.3 billion dollars के करीब हो दो जबकि दोस्तों कुछ speculations के according अपने peak पर Morgan का fortune आज के time के dollar में प्रेडिक्ट किया जाए तो around 60 billion dollars के करीब होगी अपने life में Morgan ने कई रोल निभाए banker, financer, robber baron और एक hero का आज American Wall Street कई multinational companies, corporations के द्वारा कंट्रोल किया जाता है लेकिन Morgan अपने time पर अकेले कंट्रोल करते थे अकेले एक इनसान पूरे Wall Street को कंट्रोल करे शायद ही कभी ये future में हो पाई वैसे दोस्तों कैसी लगी आपको JP Morgan की ये कहानी अगर वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक कर देना और अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करना अगर आप नवस चैनल पर तो आपको ये वीडियो पसंद आई ना तो आपको ये वाली वीडियो भी जरूर पसंद यहां पर क्लिक करो और जाकर देखो बहुत इंडरेस्टिंग वीडियो है मैं मिलता आपको नेक्स एपिसोड के साथ तब तक के लिए बाए जै हिल